सामसंग M21 फिंगर्प्रिंट सेटिंग नमस्कार डोस्तों सवागर आप सभी का तिकराच यूटूब चैनल पर तो आज के इस वीडियो पर हम यही देखेंगे कि आपने डिवाइस में फिंगर्प्रिंट सेटिंग कैसे सेट कर सकते हैं अगर आपके मोबाइल पर मोबाइल के जो मोडेल है वह सेम होने के वाज़ूद कोई डिवाइस में फिंगर्प्रिंट सेंसर नहीं आते तो इसी वज़से में मैंशन कर रहो अगर है तभी आप देखें तो दोस्तों आए वीडियो शुरू करते हैं और वीडियो शुरू करने से पहले दोस्तों जैस जाना है सेटिंग पर सेटिंग पर जाने के बाद दोस्तो आपको यहां पर सिंपली जो है बाइव मेट्रिक्स और एक चीजा रहता हूं फिंगर्पिंट एट करने सेपेले फिंगरपिंट सेरिंग करने से पहले मोबाइल के स्क्रीन लॉप सेट करना बहुत जरूरी है ठीक है मोबाइल का यह पासों डेना है उसके बाद यहाँ पर फिंगर्पिन कर सकते हैं तो मेरे पास दोस्तों मैंने अलड़ी दो एट कर रखा है मैं पहले उसको रिमूब कर देता हूं ताकि आपको समझ मैं अच्छे तरगे से ओके नेक्स्ट नेक्स्ट पर दोस्तों आप को यहाँ पर प्लस में क्लिक करना है और फिंगर्पिन बर देना है कंटिन्यू पर क्लिक किजिए और फिंगर्पिन डीजिए अपना थाम या फिर कोई भी उंगले आप दे सकते ठीक है फिंगर को थोड़ा सा मूफ कीजिए और टाइम डीजिए और अच्छे तरह के से अगर्पी दोस्तों आपका फोन लोक नहीं होगा ठीक है तो हो चुका है डन पर क्लिक करें अगर को दूसरा फिंगर्पिंगर्पिंगर्पिंगर्पिंगर्पिंग करने के लिए लग जातें तो आप भी दोस्तों इस प्रकार से फिंगर प्रिंट सेटिंग कर सकते उमीद करते हैं दोस्तों आपको वीडियो पसने होगा तेंक्स पूर वाचिंग